आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि UPS यानी Uninterrupted Powersupply क्या होता है और कहाँ पर यूज़ किया जाता है। ऑफिस में यूज़ होने वाले कंप्यूटर्स को कंटिन्यूस ऑन रखना पड़ता है। इस दौरान अगर पावर कट हो जाए तो कंप्यूटर सडन ऑफ होने से कंप्यूटर को नुकसान हो सकता है या फिर डेटा सेव न होने पर डेटा लॉस्ट हो सकता है। इसलिए कंप्यूटर्स शटडाउन के बिना ऑफ ना हो उसका ध्यान रखना पड़ता है। इसका उपाय है कि हम इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करते रहे और इसी स्टोरेज से हम कंप्यूटर्स को चलाते रहे। इसलिए अगर पावर कट हो भी जाए तो भी हमारा कंप्यूटर ऑफ नहीं होगा क्योंकि वो स्टोरेज डिवाइस से चल रहा होता है। पर यह सवाल है कि हमारा कंप्यूटर एसी पावर पर चलता है और एसी पावर को स्टोर नहीं कर सकते, इसलिए हम एसी पावर से बैटरी चार्ज करते हैं और डीसी वोल्टेज को स्टोर करते हैं और बैटरी के डीसी वोल्टेज को inverter की मदद से हम एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करके कंप्यूटर को चलाते हैं। वो डिवाइस जिसमें बैटरी चार्जर, बैटरी और inverter होता है उस डिवाइस को हम UPS कहते हैं, यानी Uninterrupted Power Supply. UPS से कंप्यूटर चलाने पर जब तक पावर होगा तब तक बैटरी चार्जिंग होती रहेगी और हमारा कंप्यूटर batterybackup और inverter से चलता रहेगा। जब पावर कट होगा तब खाली चार्जिंग ही बंद होगा, डीसी वोल्टेज और inverter से कंप्यूटर कंटिन्यूसली चलता रहेगा। इंडस्ट्रीज में यूज़ होने वाले UPS सिंगल फेज़ और थ्री फेज़ भी होते हैं। पावर प्लांट, केमिकल प्लांट या सीमेंट प्लांट में क्रिटिकल लोड को चलाने में, कंट्रोल सर्किट को चलाने में और कम्युनिकेशन सिस्टम को चलाने के लिए UPS का यूज़ किया जाता है, क्योंकि पावर कट या ब्लैकआउट के समय कंट्रोल सर्किट को ऑन रखना पड़ता है और दूसरे पावर प्लांट से कम्युनिकेट करने के लिए कम्युनिकेशन सिस्टम को भी ऑन रखना पड़ता है। ये है UPS का ब्लॉक डायग्राम, जिसमें सिंगल फेज एसी को बैटरी चार्जर में दिया जाता है और बैटरी को चार्ज किया जाता है और बैटरी के डीसी वोल्टेज को inverter की मदद से एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करके लोड को चलाया जाता है। उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.